गरीब की समपत्थी रमेश और सुरेश पडोसी थे रमेश एक गरीब किसान था पर सुरेश एक मकान मालिक था रमेश गरीब था, पर बहुत खुश था और शान्ती से अपना जीवन बिताता था रमेश को जादा चिंता नहीं थी वो गरीब था, फिर भी वो अपने घर के खिड़की और दर्वाजे खुले रखकर ही सोता था सुरेश हमेशा ही बहुत चिंतित रहता था वो अपने घर की खिड़किया और दर्वाजे बंद रखता था उसे हमेशा ही इसी बात का डर था कि कोई चोर आकर उसकी तिजोरी में से पैसे चुरा लेगा सुरेश रमेश की इस सुकून वाली जिन्दगी से जलता था एक दिन सुरेश ने रमेश को अपने घर बुलाया और उसे पैसो से भरा बक्सा हाथ में दिया और कहा मेरे भाई रमेश मैं बहुत पैसे वाला हूँ पर तू बहुत गरीब है ये पैसो से भरा बक्सा अपने पास रख और खुश हो जा रमेश ने वो पैसे से भरा बक्सा अपने हाथ में लिया और बहुत खुश हो गया वो पूरा दिन बहुत ही खुश था जब वो रात को घर गया पर देखता है तो क्या उसे रात को नीन ही नहीं आ रही थी उसने दर्वाजे, खेड़किया, सब कुछ बन कर दिया पर फिर भी उसे नीन नहीं आ रही थी उसका पूरा ध्यान वो पैसे से भरे बक्से में था वो बहुत ही चिंतित था अगले ही दिन सुबह हुई रमेश वो पैसे का बक्सा लेकर सुरेश के घर गया और उसने वो पैसे का बक्सा वापस सुरेश को दे दिया और कहा, मेरे भाई, मेरे पास पैसे नहीं है, पर मैं सुकून की जिन्दगी जीता हूँ, जब से ये पैसे मेरे पास आये है, मैं सो भी नहीं पा रहा, तू तेरे पैसे वापस ले ले। यह देखकर सुरेश को समझाई कि जिन्दगी में पैसा सब कुछ नहीं होता सीख जिन्दगी में पैसा सब कुछ नहीं होता जितना है उतने में ही खुश रहना चाहिए